हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तरप्रदेश के पूर्व डीजीपी और वरतमान में रासवासांसर ब्रजलाल जी सर जिस तरह से मुक्तार अंसारी की मृत्यू ही लगातार विवाद हुआ लेकिन आप पॉलिस के सरवुच पत पर उत्तरप्रदेश में आप रहे से आगे गैंग बनाई किस तरह से उसने काम करना शुरू किया मुक्तार अंसारी महम्मदाबाद थाना है उसमें उसका गाउं है क्रिकट खेलता थे और उस समय साधू सिंग मकनू सिंग मुडियार गाउं के थे जो उसी थाना छेत में पड़ता है और वो हर्शंकरतिवारी के सूटर थे सत्तर कसी के दसक में जितने बड़े माडर हुए साधू सिंग मगनु सिंग करते थे यह उनका गुर्गा था इसको बदमासी का बड़ा सौक था तो एक बड़े गाइंग लीडर मिल गए उसमें था उस राजपूत परिवार में 24 जून कराम फाइल यह सीधा मुक्तार से जुड़ा हुआ है तो यह जब वहां मुर्डर हो गया उसके भतीजों ने किया तो 10 अक्टूबर 85 को मकनु सिंग को अरंपत सिंग के बेटों ने जिसमें में था त्रिभूण सिंग और उधर ब्रिजेस सिंग उसके बाप का मुर्डर हु लेंग वार चला इसका नाम तो नहीं आया लेकिन सबसे सेंसेशनल मुर्डर इसने किया था दो जनवरी 86 को थाना साइद पूर छेतन में जब इसने दो भाई बिरंदर सिंग बेडा और डाक्टर राम बिलाज सिंग जो रंपत सिंग के बेटे थे उनको मार दिया फिर मुक मुक्तार का वह अपना अफजाल अंसारी बिधायक बन चुका था उसके प्रयास से यह जेल से आगे हास्पिटल में उनके पतनी को बच्चा हुआ था सुबह सुबह एक गाड़ी पहुंचती अंबेस्टर उसमें कुछ वर्दी धारी निकलते हैं कि चकिंग करना है और अब सिंग ले गया धानापुर वहां दो मार दिया इस तरह से साधू मकनु गैंग समाथ हुआ तो उसकी गैंग की कमान समहा ली मुक्तार अंसारी ने उधर ब्रजेस और त्रिवुन मिल गए थे इन दोनों के गैंगवार में दर्जन नहीं हंडर्स में लोग मरें तो इस मुक्तार अंसारी की सुरुवात हुई लेकिन मुक्तार अंसारी जो राजनेतिक रूप से मजबूत हो करके एक बड़ा बनमास बना अपने भाई अफजाल अंसारी के सायोग से वह 85 में विधायक बन गया कमरिस पार्टी से अब 93 में अच्छा उसी दोरान 93 में ये गया जैसर राम मुक्तार चाता था गाजीपूर सदर से चुनाओ लड़ना मानवर कासी राम जो जाते थे सबीदिन सिदीकी साब थे जो मुक्तार के साडू लगते थे गाजीपूर में वहीं रुकते थे तमाम जो बड़े बड़े नेता थे बाम सेफ के इसके मुक्तार अ सायोगी विश्वनात राम मुनीब दलित उनको जनरल सीट से टिकट दिया बीस नॉम्बर 93 को सुबच चुनाओं के लिए ओट पड़ना था और 19 की रात में 11 बजे विश्वनात राम मुनीब दलित घर चे निकले और दो गाड़ियां आती है मोटरसाय के लिए और अतर अतर अनिने मरवाया क्यों उनको टिकट नहीं मिला तो चाता था मुझे जितना अरालत में तो एलेक्शन काउंटर मांड हो गया जब काउंटर मांड हो गया और 94 में बाई एलेक्शन हुआ तो कासी राम जी ने टिकट दिया कालासनात यादों को और रोते हुए पूंचे कि साम अंसार काम नहीं करते थे मुक्तार रहने नहीं देता था कुछ बड़े सब अच्छे अफ्चरतनात हुए मैं कुछ का नाम बता दूं जावी धामर डीजी हुए चार दिन पंद्रा दिन जमाल अश्रफ बीस दिन संदीव सालूं के दो मां अभै संकर चार मां बिरंदर कु कमार आज के एडी जी हैं एक माहँ राजे सिर्बास्तो इन एं र रविंदर टीन माहा तरुं गावा तीन माह एनके सिर्फबास्तों पंच महां 15 दिन डाक्टर पितिंदर सिंह साथ माहा भ्रिजराज माहीना छे दिन bud तुबै एक महेना वीसदिन वीके गर्ग चार महीना दो दिन बैभो क्रिशना दो दिन दो महीना आठ दिन आनंद कुलकनडी दो महीना दस दिन रविसंकर शबी एक महीना दो दिन और जस्वीर सिंग एक दिन तो मुकतार ने ये किया अगर उसके हमसार कोई S.P. नहीं काम करता तो रहता नहीं पाता था और उनको रहता तो जिसके हमसार काम करने और सही बात इसका काम क्या था अपराग और जो सिपाही इसने भरती कराए मैं एक साफ बना चाहता हूँ कि पॉलिटिकल के इलामा जो इस में क्यों सिपाई नहीं आई पेस आपसर तक सामिल थे दो घटनाए बताना चाहूंगा 2004 में मैं आईजिला नाटर होता था संसदी चुनाव हुआ और आईजिला नाटर ही नोडर अफसर होता है हमारे पूरे प्रदेश ने बहुत अच्छा चुनाव हुआ गाजीपुर में चुनाव होता था मुक्तार ने दहसत फैलाने के लिए जैसे सुबह चुनाव हुआ महमदाबाद इसका जो अपना में कस्भा है एक बियार थे बीजे पी के ओवर कर उनको एक सैंताली से धरा धर गोली मारी दहसत हो जाए तमंचस मार सकते थे एक सैंताली से फिर दिन में क पर बाहर एक सैंताली सफाय दना दन इसके जितने गुर्गया ताउर रहमान बाबू सहाबू मुन्ना बजरंगी यह सब चल रहे थे और दीपक सर्मा एसपी थे रोकने का प्रयास नहीं और मुझे आईजी जोन को भेजना पड़ा केल मीना को लेकिन तब तक मुक्तार नचाओंगा एक लाइट मेशिन गन का पकरन हुआ मैं आजी लान ओडर था डीजी आफिस में बड़ा किनारे वाल अपद माना जाता है लेकिन मुझे भी मालूम होता रहता था सेलंदर सिंग थे इसका नंबर सर्वलांस पर था और यह 2004 की बात है जनवरी इसने लाइट मे यादो उसके माध्यम से उसने बावुलाल यादो उसका भांजा था उना से राश्ट्री राइफल से लाइट मेशिन गन लेकर भाग आया और सलेंदर सिंग ने लाइट मेशिन गन और धेर सारेकार्ट उस पखट गी पोटा होता था जो मानने अटल विहारी भाजपे यह बनवाया था जिसको मनमोहन सिंग सरकार आते ही उसको खतम किया गया तुस्टी करण की राजनीत में तो पोटा का मुकदमा कायम हो गया है और उसमें मुन्नर यादो मुक्तार अंसारी बावुलाल यादो उसके बाद जैसे पहार तूट पड़ा हो और मुलाहिम सिंग जी अपना एडीजी लान ओडर थे एक डीजी को उसको इतना प्रताडित किया गया डिप्टी एसपी सलेंदर सिंग को कि दस फरवरी 2004 को उसने इस दिफा दे दिया अब चुकि पोटा कम गदमा कायम हो चुका था प्रजिक्यूशन के लिए सासन में आया मानी मुलाहिम सिंग जिन्हें मुक्तार अंसारी को प्रजक्यूट नहीं होने दिया परमिशन नहीं दिया मुन्नर यादो और बावुलाल यादो को दद्दस साल गिसे जा होती इसारी पॉलिटिकल पार्टी चाहें वो अखले शादवाओं शिपाल या आने जुदल हों कॉंग्रेस के निता हो वो सब जो हैं वो कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं इस मौत के पीछे कोई ना कोई विवाद है इसकी जाच होनी चाहिए क्योंकि कुछ खुद आप पुलिस अद्कारी रहे हैं यूपी एस्टी एफ के आप चीफ रहे हैं हर तरह के आपने जो दुर्दान तपरादी हैं उसे मुक्तार अंसारी की मौत का कारण क्या मानते हैं मौत का कारण आलड़ी कई डाक्टरों के पैनल से जिसमें बहुत सीनियर डाक्टर नहीं कि लोकल डाक्टर मक्कल लिये हूं और किया गया क्या पाया गया हार्ट अटेक प्योर हार्ट अटेक उसके बावजूदी मेस्टर inquiry order है SIT बना करकी पुलिस तो कर रही है यह जो पार्टियां यही तो लाभानुईत होती थी बताने कांग्रेस ने तो पंजाब में रखा इसको जोगी आदितनास लाए समाजबादी पार्टी तो इसको पालती रही आपको याद होगा जब मुवतार अंसारी को लाया जा रहा त्रिशना रंदार की पतनी पर क्या भी था जो इसने धरजनों माडर किया पुलिस वालों का माडर किया उनके परिवार का भीयत है तो केवल एक ओट बैंग के राजनीत के लिए प्रभाविद करने के लिए यह पाट्निया कर रही है इसको कोई सीवियाई जांच की जरूर हैं और कांग्रेस तो वही है जो पंजाब में रख करके इसको पालती थी और समाजबादी पार्टी का तो पाला हुआ गुरगाई है जिसने इसको इतना मजबूत बनाया और जेल में गाजीपूर जेल में समाजबादी पार्टी थी अरे मुलायम सिंग जी तो जब जाकर उसके कुट्य से हाथ मिला रहे था हमाने मुलायम सिंग जी और वो के सिवियाई में गया अभी 29 मार्च को छे को सजा हो गई आजम कारवास हती ही कामद वो होती उनको सजा होती तो कंग्रेस में से कहा समाजबादी पार्टी तो बदमासों को पालने वाली जितने उसके भाई और उसके बेटा और भाईयों को मुलायम सिंग ने समाजबादी में उस समय दिया जब ददुआ पर 7 लाग का इनाम था फरार था तो इवन एलक्षन जब आते थे तो चंबल के ढकायत फर्मान जारी करते थे समाजबादी पार्टी को उच्ट में देते थे नि पूद कैप्चरिंग चंबल रेंज में होती थी ढकायतों से आज जोगी राज है चंबल समाथ हो गया जितने माफिया कुछ मारे गए एक कुछ जेल में हैं बाकी की हिम्मत नहीं हो रही है अब आए संपत्यों पर बुल्डोजर चल रहा है गरीबों के लिए मकान बन रहे हैं और हजारों करोड की संपत्यां अपराद से कमाई की अटाइश कर ली गई है तो यह जोगी राज है मोदी राज है इसमें जीरो टालरेंस है और यह आज इस्तिती यह बनी है तब उत्तर प्रदेश में 40 लाग करोड का इन्वेस्टमेंट आया है और जो पांच टिलियन की एकोनामी हम लोग कलपना कर रहे हैं कि उसको हम डेड़ दो साल में अचीव करेंगे उसमें एक टिलियन डालर की कंट्रिबूशन उत्तर प्रदेश का होगा जो गिया दितनात का होगा मैं लिवाद हमसे बात करने के लिए तो उत्तर प्रदेश पलिस के पूर सबसे बरे श्रटकारी डीजीपी रहे यूपी एश्टीफ के चीफ रहे और पूरा उस समय मुक्तार अंसारी के शुरुआती दिन से लेकर और मौत तक की किस तरह से मुक्तार अंसारी ने पूर नपकिटीन दिल्ट